मेरे शाय खैसे तो बरबार लग्या जांश करता है तो एसे ही मसाले वाली कड़क चाय के लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूं हॉममेट चाय मसाला जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी चाय को बनाएगा जैसे मार्केट में मसाले वाली चाय मिलती है घर पे हम मसाले वाली चाय बना सकते हैं बिल्कुल आसानी सी पांच मिनट में ये मसाला बने कर तैयार हो जाता है और शुरुक्षित भी है और आपके लिए healthy भी है जो immunity system बूस्ट करेगा तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस कड़क मसाले को Hello Friends, मैं सोनी, सोनी food style में आपका बहुत बहुत स्वागत है homemade चाय मसाला बनाने के लिए यहां मैंने कुछ मसाले लिए हैं तो मैं आपको बता रहे हूं जो खाना खाने वाला चमच होता है उसी चमच से मैंने सारी चीजे ली है तो उसी चमच से मैं आपको बता रहे हूं दो बड़े चमच मैंने यहां हरे वाली इलायची ली है वजन से बताऊं तो लगबग ये 7-8 ग्राम है दो बड़े चमबची मैंने यहां सौंफ ली है ये ग्राम से बताऊं तो 7-8 है एक बड़ा चमबची मैंने यहां काले मिर्श ली है वजन से लगबग 2 ग्राम है और 7-8 मैंने यहां लोंग ली है नें लगबग यह डेड़ इंची डाल चीनी के टुगडे है यह बड़े वाली इलाइच लिये है। यह लगबग अधिये जाइफल से थोड़ा कम ही है। और 10-12 मैंने यहां तुलसी के पते लिए हैं, तुलसी के पते बिलकुल ऑप्शनल है, तुलसी के पते डालने से बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा ही, साथ ही साथ ही हेल्दी भी है, यह मैंने थोड़े देर के लिए धूप में सुखा लिये हैं, अब मैं यहां ड्राइ है, साबुत वाली तो आप उसका पाउडर बना लिजे, या पाउडर मिलता है मार्केट में बोले लिजे, साथ ही साथ मैं यहां 5-6 केसर के धागी ले रही हूँ, यह बिलकुल ऑप्शनल है, अगर आप में डालना चाहीं तो डाल सकते हैं, चाई मसाला बनाने के लिए सार मसाले डालेंगे, ड्राइ चिंजर पाउडर जो सौट पाउडर है वो मैंने अलग निकाल लिया है, उसको बिलकुल नी भोलना है, जो खड़े मसाले हैं, इनको हम भोलनेंगे, एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर बोलनेंगे, हाई फ्लेम बिलकुल ने करनी है, नहीं ज़ड़ जाएंगे, तो लो फ्लेम पर हम इने दो मिनट के लिए हलका सा ड्राइ रोस्ट कर लेंगे, जिससे जो भी मुश्चर होगा वो निकल जाएगा, चाहे मसाला ज्यादा दिनों के लिए स्टोर करेंगे, तो उसके लिए हमें मसालों का मुश्चर खतम करना बहुत ह ज़्यादा जरूरी है, तो उसके लिए या तो आप दो से तीन घंटे के लिए आप दूप में सुखा लीजे से, या आप इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही रोस्ट कर लीजे, देखिए तुलसी के पते मैंने दूप में भी सुखा लिए थे और हलके से मैं इसको भून भी रह लेएंगे, देखिए मैंने इनको भून लिया है, आप देख पारे होंगे इनका कलर हटका साथ चेंज हो गया है, अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं, बस दो मिनट के लिए हम भून नाही से निकाल लेते हैं और ठंडा कर लेंगे, देखिए मसालों को मैंने लिया है, अब जो सोट पाउडर है, वो भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे, और मिक्सी में मिक्सी जार में डाल कर इसे पीस लेंगे, देखिए चाय मसाला में पीस लिया है, बहुत ही अची इसमें खुश्बूआ रही है, अब हम इसे कंटेनर में डाल लेंगे, आप ऐसे चाय ए पूर के बना लेते हैं तो उसके लिए ने आधा कप यहां पानी लिए मैं दो कप चैय बनाने वाली हूँ तो इसके लिए मैंने आदा कप पानी लिया है पानी में उबाल आने देते हैं अच्छे से मैंने यहाँ एक चोटी चम्मच चाय पती ली है, उबलने देंगे इसे अच्छे से, अब मैंने यहाँ दो चोटी चम्मच चाय चीनी ली है, अगर आपको चीनी कम पसंद है तो आप कम डाल सकते हैं, अब मैंने यहाँ एक चोटी चम्मच चाय मसाला लिया है, दो कप चाय के लिए एक चोटी चम्मच चाय मसाला बिल्कुल परफेक्ट है, तो अब हम उबाल आने देंगे और एक कप मैंने यहाँ दूद लिया है, तो वो डाल लेते हैं, देखिए जाए में अच्छे से उबाल आगया है उबाल आने के बाद आप एक मिनट के लिए लू फ्लिम पर और और दीजिए चाय तो बहुत हीज़ां टेश्टी एकदम कड़क चाय बनकर तैार होगी देखिए चाय मैंने चान लिए है बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी एकदम खुश्बू आ रही है इसमें तो आप भी चाय मसाला घर पर बना सकते हैं जम आसानी से आप इसे 5-6 मुईने तक स्टोर भी कर सकते हैं आप के लिए टालेग और आप इस्तोर करके रख सकते हैं जब भी आपका मसाला वाली चाए पिनी कमन हो तो आप इसे निकालिए और मसाला वाली चाए उंजय कीजिये करें टंड दी में मसाले वाली चाए बहुत ज़्यादाव'' टेस्टी लगती और यह हैल्दी भी है हमारे लिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताए कि आपको रेसिपी कैसी लगे अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पैल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे जो भी वीडियो में डाल रहीं उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले वीजिए